प्रिय मित्रगण, मैं डॉक्टर S के VERMA आपको अपने YouTube चैनल के अड़सठवें Video तथा बिहार श्रृंखला के आठवें Video में स्वागत करता हूं। आज मैं आपको ईसा से अनगिनत शताब्दी पहले के गणराज्य Vaishali के खंडहरों की सैर पर ले चलता हूं, जहां Vaishali की नगर वधू आम्रपाली रहती थी तथा जहां तथागत बुद्ध अनेक वर्षा काल विश्राम किया। मित्रों, अगर आपने अभी तक मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरे द्वारा बनाए गए ऐतिहासिक और प्राचीन विरासत के Video सीधे आपके पास पहुंचेंगे। हाँ, लाइक, शेयर और कमेंट YouTube प्लेटफॉर्म पर करना नहीं भूलें। प्राचीन Vaishali का यह भग्नावशेष बिहार राज्य के Vaishali जिला के मुख्यालय हाजीपुर से 36 किलोमीटर तथा बिहार की राजधानी पटना से 72 किलोमीटर दूर आज के बसाढ़ गांव में है। अभी मैं Vaishali के खंडहरों के आधुनिक प्रवेश द्वार पर पहुंच गया हूं। यह पथ, यह रास्ता अभिषेक पुष्करणी पथ कहलाता है। इस नगर का नाम Vaishali महाभारतकालीन राजा Vishal के नाम पर है। राजा Vishal राजा Ikchwaku के पुत्र थे। Vaishali नगर का वर्णन चौथी शताब्दी में आए चीनी यात्री फाहियान तथा सातवीं शताब्दी में आए चीनी यात्री वेन सांग की यात्रा विवरण में मिलता है। विष्णु पुराण में Vaishali के 34 राजाओं का वर्णन मिलता है।
जनानी दरबार होगा
चौंतीसवें में सबसे अंतिम राजा सुमति थे, जो श्री राम के पिता दशरथ के समकालीन थे। 1861 ईस्वी में ब्रिटिश पुरातत्वविद अलेक्जेंडर कनिंघम ने Vaishali जिले के बसाढ़ गांव में प्राचीन Vaishali की खोज की, उत्खनन की। आम्रपाली जो Vaishali नगर की नगर वधू थी, इसी Vaishali नगर में रहती थी। सुप्रसिद्ध उपन्यासकार एवं वैद्य डॉक्टर आचार्य चतुरसेन शास्त्री की लिखी Vaishali की नगर वधू उपन्यास इसी आम्रपाली के जीवन पर आधारित है। यह अत्यंत रोचक उपन्यास है। आम्रपाली अंत में बुद्ध की शरण में जाती है। बुद्धम शरणम गच्छामि। Vaishali नगर में Bhagwan Buddha अनेक बार वर्षा काल में निवास किया था।
यह निपोनजन म्योहोजी जापानी बुद्ध मंदिर है। मंदिर की सफ़ाई चल रही थी, इसलिए Bhagwan Buddha की मूर्तियाँ बरामदे में रखी हुई थी। मंदिर का कक्ष मूर्तियों के बिना सूना था। हम लोग Vaishali पुरातत्व संग्रहालय आ गए हैं। संग्रहालय की स्थापना 1971 ईस्वी में हुई। इसमें Vaishali के प्राचीन टीलों के उत्खनन तथा सतह पर बिखरे हुए पुरावशेषों का संग्रह है। ये सभी पुरावशेष छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व से बारहवीं शताब्दी ईस्वी तक संकलित किए गए हैं। संग्रहालय में प्रस्तर प्रतिमाएँ, मृण्मय मानव, पशु पक्षी आकृतियाँ, हाथी दांत, अस्थि तथा सीप से निर्मित वस्तुएँ, आभूषण, मुद्राएँ इत्यादि प्रदर्शित हैं। यहाँ चित्रांकन निषेध था, इसलिए अंदर का फोटो मैं नहीं ले पाया। यह अभिषेक पुष्करणी तालाब है। इसे कोरोनेशन टैंक या राजा Vishal का तालाब भी कहा जाता है। Vaishali गणराज्य के राजाओं का राज्याभिषेक इसी पुष्करणी तालाब के जल से होता था। उसके बाद ही चयनित राजा सिंहासनारूढ़ होते थे। दूर में आप विश्व शांति स्तूप देख रहे हैं। कोरोनेशन टैंक या अभिषेक पुष्करणी तालाब के पास ही विश्व शांति स्तूप वर्ल्ड पीस पगोडा है। Vaishali स्तूप में पाए गए बुद्ध के पवित्र अवशेष के कुछ अंश इस पगोडा में भी रखे गए हैं। यह उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में बनकर तैयार हुआ। इसी ढंग का एक पगोडा अजातशत्रु की राजधानी राजगृह तथा एक पगोडा दिल्ली में भी है। पाटलिपुत्र से पहले की मगध साम्राज्य की राजधानी राजगृह या राजगीर थी। राजगीर का वीडियो आप बिहार श्रृंखला में आगे देखेंगे। इस स्तूप में Bhagwan Buddha के चार अवस्थाओं को मूर्तियों के रूप में दिखाया गया है। जन्म, बुद्धत्व, एनलाइटमेंट, धर्म प्रचार एवं महापरिनिर्वाण। यह राजा Vishal के गढ़ किला का भग्नावशेष है। यहीं पर मुख्य स्तूप तथा अशोक स्तंभ हैं। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा किए गए उत्खनन में कूटागारशाला, स्वस्तिकाकार विहार, शीर्ष पर एक सींग वाला अशोक स्तंभ तथा ईंटों का बना स्तूप प्रकाश में आए।
स्तंभ के निकट एक कुंड की पहचान मरकट हृदय के रूप में की गई है, जिसे वानरों ने Bhagwan Buddha के लिए बनाया। यह पैंसठ मीटर लंबा तथा पैंसठ, पैंतीस मीटर चौड़ा है। इसमें स्नान करने के लिए सीढ़ियां बनी हैं। प्राचीन नगर Vaishali का अभिन्न अंग कोल्हुआ इस स्थल का विशेष द्योतक है, जहां पर एक स्थानीय वानर प्रमुख ने Bhagwan Buddha को मधु अर्पण किया। इस घटना को बौद्ध साहित्य में बुद्ध के जीवन से जुड़ी आठ प्रमुख घटनाओं में से एक माना जाता है। यह एक वियतनामी बौद्ध स्तूप एवं विहार है। इसके अंदर प्रवेश की अनुमति अभी नहीं थी। बाहर मुख्य दरवाजे पर एक प्रहरी की मूर्ति खड़ी है। राजा Vishal के गढ़ अथवा किले की यात्रा मैं यहीं पर समाप्त कर रहा हूं, लेकिन आप मेरे साथ जुड़े रहिए, मेरे साथ बने रहिए, मुझे फॉलो करते रहिए। अगली वीडियो में मैं आपको Vaishali के इसी क्षेत्र में जैन धर्म के चौबीसवें तथा अंतिम तीर्थंकर महावीर की जन्मभूमि पर ले चलूँगा। यह चौबीसवें तीर्थंकर महावीर के जन्म स्थान पर बना एक भव्य मंदिर है, जिसे आप अगली वीडियो में विस्तृत रूप से देख पाएंगे। हमेशा की तरह योग और व्यायाम करते रहिए, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए और मुस्कुराते रहिए। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।